पिछले वीडियो में आपने देखा कि जो पैकेज 1 का टनल है, जहां से अगर आप दौरका की तरफ से एंटर करें, यानि पैकेज 2 के तरफ से पैकेज 1 में जा रहे हैं, तो उसके बीच में जो कनेक्टिविटी होगी, वो कैसी होगी, टनल का जो एंटरंस है, वो कैसा होगा वहाँ पे कितना रास्ता ब्लाक टॉप हो गया है, कितना रास्ता भी बचा हुआ है, वो सब कुछ मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया था, इस वीडियो में मैं आपको पैकेज 1 से वापस पैकेज 1 में लेकर चलूँगा, और पैकेज 1 से हम पैकेज 2 के तरफ भी देखेंगे, तो यह वाला जो हिस्सा आप देख रहें, यह पैकेज 1 का पाट है, जैसे आप इस बॉक्स को क्रॉस करके आगे बढ़ते हैं, इस हिस्से से जैसे आप आगे बढ़ते हैं, तो पैकेज 2 शुरू हो जाता है, तो इस वीडियो में यह जो पूरा पोर्शन है, जो 8 boxes हैं, इसमें कितना काम हो गया है, कितना काम बचा हुआ है, इसके road के alignments कैसे होंगे, इसमें जो box push होना था, उस box push का क्या status है आज के date में, उसमें कितना timeline और लगने वाला है, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, और जैसा कि मैंने आपको बत group 1 का part already है, तो group 2 join करने की जरूवत नहीं है, group 1 completely full हो चुक है, मैंने group 2 को शुरू किया था, तो अगर आप group 1 के part में है, तो आपको group 2 join करने की जरूवत नहीं है, क्योंकि दोनों में एक ही तरीके के content बेचता हूँ, अगर आप दोनों group join कर लेंगे, तो आपको एक ही content दो पर आएगा, तो नीचे मैं link डालूँगा, आप जरूव से join कर लेजेगा, आपको जो number है इस group में, वो किसी और को नहीं दिखेगा, तो आपके पास कोई भी unwanted call या unwanted messages किसी दूसरे के तरफ से कभी भी नहीं आएगे, आप सबने मुझे मेरे real estate business में पूरी तरह से support किया है, इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सारे viewers, subscribers का, यहां के residents का, यहां के investors का, मेरे well wishes का, सारे channel partners का जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं और जो अब तक नहीं जुड़े हैं, उन सब को thank you कहना चाहूंगा, कि उन्होंने मेरे काम करने के तरीके पे, मेरी काबलियत पे और मेरे market research प जो मैं social media पे या publicly नहीं बोल पाता हूं कई बार, वैसी सारी जानकारी मैं उन home buyers या investors के साथ share करता हूं, जो मुझसे मिलने personally मेरे office आते हैं, यह कुछ ऐसी जानकारी है जो आपको किसी भी गलत project में, चाहे वो residential हो या commercial, निवेश करने से बचाएगा, क्योंकि अब मैं भी real state research, transaction और consultancy में हूँ, ठीक इसी तरीके से जैसे आपने मुझे बहुत सारे references दिये हैं, और मैं आपकी उमीदों पे ख़रा उतरा हूँ, ठीक इसी तरीके से आगे भी support करते रहिएगा, मैं future में भी आपके सारी उमीदों पे ख़रा ही उतरूँगा, इस पूरे area का मुझे च यहां invest करने का सोच रहे हैं, या घर लेना चाहते हैं, तो आप भी मुझे मेरे office आकर मिल सकते हैं, नीचे मेरा direct number दिया हुआ है, मैं और मेरी पूरी टीम आपको एक informed decision लेने में support करेंगे, कुछ भी खरीदने से पहले मुझे मिलिएगा जरूर, मैं आपको किसी भी गलत project म निवेश करने से बचा सकता हूँ, मुझे बहुत सारे real state के लोग में मिलते हैं, जो कि अच्छे और साफ नियत के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें सही platform नहीं मिल पा रहा है, मेरे मन में उन अच्छे काम करने वालों के लिए respect है, जो real state को long term vision के साथ अपना career बनान यह जो black top नहीं हुआ है, यह हिस्सा कब तक black top हो जाएगा, वो बताया और इसको public के लिए कब open किया जाएगा, वो भी आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया था, अब इस वीडियो में मैं आपको tunnel से आगे लेकर आओंगा, और जो box हैं, 8 boxes, वहाँ पे क्या काम चल रह इस वजे से मैं इस हिस्से को capture करके आपको दिखा देता हूँ, वीडियो को turn करके आपको यहां का update देता हूँ, देखिए इससे पहले वाला जो आपने video देखा था, वह इस tunnel का देखा था, पहले मैं आपको यह पार्ट एक्स्प्रेइन कर देता हूँ, टनल वाला हिस्सा, और उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि जो box push का काम चल रहा है उसका क्या status है train एक और जा रही है जब भी train यहाँ से जाएगी वो 10 से 15 के speed में ही जाएगी क्योंकि यहाँ पे काम चल रहा है कब तक काम चलेगा वो भी आपको बताऊंगा और क्या क्या काम चल रहा है वो भी आपको बताऊंगा यह जो आप इससा देख रहे है अभी फिलाल यह पब्लिक के लिए open नहीं हुआ है अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको temporary barricades दिख रहे है इस जगे पे तो यहाँ पे जैसे यह retaining wall आपको दिख रहा है यहाँ पे यह पूरा retaining wall जो है न वो यहाँ तक आ जाएगा और यह जो बॉक्स के उपर मैं खड़ा हूँ इस बॉक्स के उपर इस हिस रहे हैं यहाँ पे यह दिवार यहाँ तक extend कर दिया जाएगा तो यहाँ से जो traffic है उसको cross करके उधर नहीं move कर पाएंगे और वहाँ के traffic यहाँ नहीं आ पाएंगे तो यहाँ पे यह provision होगा उसी तरीके से box number 1,2,3,4 जो box number 3 और 4 है वो इसको dedicated होगा box number 4 और 5 जिसके उपर म 6 और box number 7 के बीच का जो दिवार होगा उसके बीच में यह retaining wall को जोड़ दिया जाएगा तो traffic का movement जो अभी आप देख रहे हैं कि जो box number 6 में आ रहे हैं और वो 7 की तरफ move कर रहे हैं यह movement यहाँ पे completely बंद हो जाएगा क्योंकि retaining wall यहाँ तक बन जाएगा तो यह जो exclusive जो tunnel चीज जो यह हिस्सा आप लेख रहे हैं tunnel का जो जिसको mouth of tunnel बोलते हैं यह वाला point इस point से लेकर यह जो दिवार आपको दिख रहे हैं जहां पे मैं खड़ा हूँ यह जो पूरा हिस्सा यह retaining wall यहाँ तक आ जाएगा box number 6 और 7 के दिवार के बीच में वो retaining wall जो है वो box number 2 और 3 के दिवार से लेकर box number 6 और 7 के दिवार तक यह जो पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं इसको पूरा completely cover कर दिया जाएगा यह वाला जो हिस्सा यह तो इसका मैंने आपको timeline बता दिया था पिछले वीडियो में बट जो यह cover करने वाला हिस्सा है वो आप मानिया कि जो complete finish होगा cover कर देखें वो मेर 24 तक complete होगा जाकर अब यहाँ पर रिटेनिंग वाल देख रहे हैं जापर traffic का movement है और यहाँ पर रिटेनिंग वाल देख रहे हैं इन दोनों के बीच में यह cover नहीं होगा उसी तरीके से यह जो retaining wall देख रहे हैं और इसके पीछे यह जो retaining wall देख रहे हैं उन बना हुआ है इसी तरीके से जब मैं यहाँ से आपको package 1 से package 2 के तरफ लेकर चलूँगा तो वहाँ पर already मैंने आपको बढ़ाया था कि वहाँ पर 10 लाख लीटर का stump बना हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे तो यह 5 लाख लीटर का stump बन रहा है और यहाँ बन चुका है यह पानी है वो पानी इस ड्रेन में जाएगा ड्रेन में जाकर पानी यहाँ जाएगा संप में और संप में अपने संप से या तो उसको ड्रेन आउट कर विया जाएगा अगर excessive water है otherwise इसको horticulture के काम में या किसी और water के पापस से इसको use किया जाएगा और rain water harvesting भी होगा इसके त अगर यहां पर आपको यह द्रेन दिखेगा यह वाला इस ड्रेन में जाकर वे सारा कुछ नेक्ट हो जाएगा और यह जो भी आपको लें मार्किंग दिख रही है यहां पर यह एक temporary lane marking है यह सारा lane lane सब हटेगा यहां से यहां पर वापस से यह पूरा रास्ता जो री मेर्टिंग होगा blacktop होगा अब यह वाला हिस्सा तो मैंने आपको दिखा दिया अब यह वाला जो इसा आप देख रहे हैना कि यह पूरा बॉक्स किया हुआ हस में से जो वो बॉक्स नंबर वन है वह बिलकुल एक्स्ट्रीम डिवार के तरफ वह बॉक्स नंबर श्क्रीम नहीं मूवग्मेंट टो ऑफ पल्लिक के लिए उसमे टाफिक की मुवमेंट है, तो बॉक्स निमबर 100 और 3, 4 और 5 और 6 जो है इसको रोक के रखा हुआ है वहाँ पर ट्राफिक का मुवमेंट नहीं है बॉक्स नॉमबर 6 में फिलाल अभी ट्राफिक का मुवमेंट है तो बॉक्स नॉमबर 3 और 4 और 5 उनको रोक का रखा गया है अब यह जो पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं यह पू कॉंक्रीट नहीं हुआ रिटेनिंग मतलब यहाँ पर अभी जो क्रैश बैरियर है उसको नहीं बनाया गया है तो यह वाला जो पूर्शन ही यह बॉक्स नॉमबर यहां से इस पॉइंट से यहां तक यह बॉक्स नॉमबर 7 है उसके बाद यह वाला हिस्सा अगर आप देख 24 तक यह वाला काम जो है यह पूरा कंप्लीट होगा बॉक्स नॉमबर 4 में अभी टाइम लगेगा और क्यूं टाइम लगेगा जैसे मैं आगे जाओंगा आपको बताऊंगा मैंने अपको बताए रेलवेस का डाउन टाइम आगया और 31 डिसमबर के आसपास और 1 जैनुवर जो बॉक्सेज है उसमें ये वाला हिस्सा ये बॉक्स पुष वाला हिस्सा नहीं है इसको कॉंक्रीट किया जा रहा है आज आज में ये पूरे हिस्से में कॉंक्रीट को फिल कर दिया जाएगा और इस हिस्से को बॉक्स पुष की जरुवत ही नहीं है कॉंक्रीट फिल करने दो बॉक्स नुम्मेंट आप देख रहे हैं वह इस्सा भी ब्लाक टॉप नहीं हुआ है तो पहले बॉक्स नुम्मझ गरेंगे फिर बॉक्स नुम्म जो ए जानी यह आप मान कर चलिए कि बाई थर्ड वीक और फेबरी के लिए ओपन भी कर दिया जाएगा लेकिन यह पर्मन बीच बीच में बॉक्स नुम्म फाइव और वह इसमें ट्राफिक का डाइवर्जन होता रहेगा जैसे जैसे काम चलेगा उसको लेकर यहां पर अब मैं आप गर आपको दिखाओं देखे यह जो दिवार है यहां तक बॉक्स नुम्मबर 7 है और यह बॉक्स नुम्मर 8 हो गया अब मैं आपको यहां से आगे लेकर चलता हूँ और जो काम चल रहा है वो दिखाता हूँ बहुत ही ज़्यादा बारिश के बाद कीचड़ हो गया अब देखें मैं बॉक्स नुम्मर जो 7 है उसको क्रॉस करके बॉक्स नुम्मर 8 के पास आ चुका हूँ यह बॉक्स नुम्मर 7 है जिसमें क्योरिंग का काम चल रहा है यह वाला आल्मूस्ट ये सब का काम खतम हो चुका है बॉक्स नम्र सेवन का काम कम्प्रीटली खतम हो चुका है अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये पहले ड्रेन हुआ गरता था इसको डिस्मैंटल कर दिया गया है रेलवे ट्रैक के नीचे का हिस्सा पूरा क्लियर कर दिया गया है यहाँ से आगे तक इसको पहले ही बना दे रहे हैं जिसका काम आल्मूस्ट आज खतम हो जाएगा उसके बाद ये वाला हिस्से में बॉक्स पुश होगा क्योंकि एक मीटर जो बॉक्स पुश होता है वो एक दिन में होता है तो उसके हिसाब से अभी 25 मीटर बॉक्स पुश और होना है तो 25 दिन तो बॉक्स पुश होने में ही और लग जाएंगे और उसके बाद जो बॉक्स पुश के बाद बाकी फिनिशिंग का काम होना है यह सब होना है तो उसमें अभी टाइम देगा तो यह वाला जो पूरा बॉक्स आप देख रहे ना यह पब्लिक के लिए खुलेगा मे ट्वेंटी फोर तक एप्रिल एंड से में में के मिड में आप मानकर चले कि यह पब्लिक के लिए ओपन होगा यह वाला हिस्सा और यहां से जैसे आप देखेंगे जो भी ट्रेंज आएंगी यहां से यहां से मैं आगे लेकर चलता हूं आपको यहां पर यूटिलिटी को भी शिफ्ट कर दिया गया है और यह जो हिस्सा आप देख रहे हैं यहां पर यह वाला जो हिस्सा देख रहे हैं इसको डिगिंग कर दिया गया है यूटिलिटी यहां से शिफ्ट होना है इस वाले यूटिलिटी को भी शिफ्ट किया जाएगा य पाइप्लाइन को यहाँ पर और पाइप्लाइन के बाद जब यह सारा काम हो चुका होगा तो यह बस जो है न यह बस ऐसे आप मानके चलिए कि अगर आप उस तरफ से आ रहे हैं और आपको यूटन लेना है नीचे अंडर पास में जाना आप सर्फेस रोड से आ रहे हैं तो जो हिस्सा आप देख रहे हैं जहां पर यह रेलिंग लगा हुआ है इस रेलिंग में ही बॉक्स पुछ हो रहा है तो यहां से कोई भी ट्रेन जाएगी उसका स्पीड लिमिट जो है वो 10 से 15 किलोमिटर पर आर का कर दिया जाएगा अब देखिए ट्रेन जो है वो यहां से चले गई है और यहां पर सिकुरिटी के लिए कुछ Tabii बास बीडिये हुए हैं कांतर के तरफ से और रेलवेख्च के तरफ से भी कि ट्रेन अगर ढ maniacar हो तो यहां पर जो वर्कर काम कर रहे हैं उनको भी सिग्नलिंको कि रेलवेar ट्रैक के तरफ से हट जाएं क्योंकि हूंक के लिए signaling के लिए भी यहां पर security जो staff है वो aligned है प्लस क्यूंकि train slow हो रही है तो कोई untoward incident ना हो जाए उसके लिए भी यहां पर security staff aligned है अब यहां पर आप देखें तो यह वाला जो portion है यहां से लेकर इस portion तक यह जो मिट्टी वाला हिस्सा आपको दिखता है railway track जो बना हो उसके यहां तक यहां तक अभी box push नहीं हुआ है box push जो हुआ है वो 15 मीटर का box push अभी होकर complete हो चुका है और आप बीजीज में city के आवाज सुन रहे होंगे तो city का आवाज का मतलब है वो अलग-अलग signals है वो तो लेबर्स जो हमारे he-man, superman, spider man काम कर रहे हैं उनको हट जाना है अगर आप देखें तो देखें तो देखें ट्रेन जो है यहां से ट्रेन आ रही है इस जगे से और signal करके city के थ्रू जो हमारे he-man, spider man, superman है उनको यहां जाती है तो ट्रेन जाने से लगभग दो-तीन मिनट पहले वो हट जाते हैं और ट्रेन काफी slow होकर यहां से move करेगी अब यह जो moment है वो capture होना लिखा था तो वो capture हो रहा है आप सब के लिए देखें फ्लाइड भी take off कर रही है ट्रेन भी जा रहा है और इस बॉक्स के मुव्मेंट भी होगा किया नजारा है और यहां से सामने अगर दिखाऊ यश्व भूमी कि यह देखें कि इस सारी गुड्स ट्रेन है जो अभी जा रही है इससे पहले जो पैसेंजर ट्रेन थे वो गय थे काफी टाइम हो गया है मुझे ट्रेन में सफर करते हुए लेकिन इस महने बन चाहला तो ट्रेन से सफर करूगा खेंगा और आप आप हमावार एमेंग सब्सक्राइप से आपकर में नहीं है जो पना काम हशकित कर लेंगे अब देखिए कोई ट्रेन नहीं है यहां से साई ट्रेन जा चुकी है आप इस वो क्रॉस करके मैं क्रॉस कर लेता हूँ, यह वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं, यही पर अभी काम चल रहा है, बॉक्स पुश वाला, अब यहाँ पर जब मैं आपको समझाओ कि बॉक्स पुश जो है, वो कैसे चल रहा है, तो आपको exactly यह सब को समझ मा जाएगा, बट उससे पहले, जो आपने वो वाला हिस्सा देखा था, जहांसे मैंने वीडियो शुरू किया था, वहाँ से लेकर, आगे वाला जो आपको बॉंडरी वाल दिख रहा है, यह देखिए, यह वाला जो बॉंडरी वाल दिख रहा है, यहाँ तक, इस पूरे हिस्से तक, आप यह मान कर चलिए, कि railway tracks होंगे यहां पर और जो railway tracks होंगे क्योंकि railway का काम चल रहा है तो यहां पर जो security personals है plus जो engineers है वो railway के तरफ से भी assigned है कि जो box push का काम है वो जो contractor है ने चाहिए कि वो सही से कर रहे हैं जै कुमार या नहीं कर रहे हैं तो उनके निगरानी में ही सारा कुछ हो रहा है और इसके नीचे यहां पर box push को किया जा रहा है दो जो एक मीटर box push होता है तो धेरे करके box push अभी होना है और अभी जो है यहां से आप मान के चलिए कि 15 मीटर तक यानि यहां से यह वाले जो portion आपको दिख रहा है यहां तक box push अलड़ी हो चुका है पिछले 25 दिन में और यह ऐसा नहीं कि कोई आम नॉर्मल पब्लिक है यह यहां के security staff है जो सब कुछ inspect कर रहे हैं कि ठीक है या नहीं है अब यहां पर अगर मैं आपको दिखा हूँ तो यह जो आप हिस्सा देख रहे है इस box का यह पूरा box है जो अंदर तक जाना है यह जो आप पूरा हिस्सा देख रहे हैं यहां से लेकर आगे तक इसमें यह वाले जो point है box का देखिए यह corner वाले जो point आपको दिख रहे है जहां मिट्टी है यह वाला point जो है न वो यहां तक push होके आ जागा यानि यह पूरा portion जो 25 मीटर का है वो push होके और अंदर तक यहां से जाएगा और यहां पर आपको दिखा हूँ तो देखिए जो box push है कहां तक जा चुका है यह railway track के अंदर का काम यहां पर चल रहा है और यह वाला जो box है इसके अंदर इसको भी पहले push किया जा रहा है तो इसको push करकर के अंदर ले जाएगे तो वो जो end है इस portion का वो end ही यहां पर आकर खतम होगा 25 मीटर काम भी बाकी है इस 25 मीटर को push करने के लिए आप लगभग मान के चलिए कि 25 से 30 दिन का समय अभी और लगना है और यहां पर अगर आप देखिएंगे तो विजवासन का railway station यहां पर काफी बड़ा Delhi NCR का सबसे बड़ा railway station यहां पर बनेगा इस जगे पर तो यहां पर मेटर स्टेशन भी है यहां पर railway स्टेशन भी है यहां पर airport भी है यहां पर यशो भूमी भी है द्वारका expressway का यह shallow tunnel भी है यहां पर इस जगे पर जो इंडिया का widest tunnel है उसके बाद यह 8 boxes है यहां पर जिसमें आप मानके चलिए जो बारिश का पानी है वो एक एक जो संप बना है वो 10-10 लाख लीटर का संप बना हुआ है और यहां से अब मैं आपको आगे लेकर चलता हूँ और वहां पर जो काम चल रहा है वो आपको दिखाता हूँ box number 7 जो है यह पूरा box फूश हो चुका है यह concrete हो चुका है जब box number 8 जो है वो इस पीले और काले वाले निशान तक आ जाएगा इस बैडिकेट तक आ जाएगा पुष करते वे यहां वाला इस्सा यहां से पुषच करते वे यहां तक जब आ जाएगा सरीय को बहनना और इसके बाद इसको पूरा कॉंक्रीट करना अब यहां से अगर मैं आपको आगे की तरफ दिखाऊं तो सामने यशो भूमी और यह जो आपको गाड़ी आते वे दिख रही है यह फ्लाइवर से आते वे दिख रही है द्वार के एक्सपेस वे का जो में का यहां पर यह सारव जो है यह box push के जो box push के आगया था उसके उपर का हिस्सा है इन सब में railway tracks आएंगे future में क्योंकि यह जो railway station यहां पर बनेगा और railway station वहां पर बनेगा तो सारे जो railway tracks है वो इसके उपर ही होंगे और यहां पर अगर आप देखें पीछे वाले हिस्से में यानि उस वाले हिस्से में आपको बताया था कि tunnel तक ऊपर तक cover कर दिया जाएगा यह प्लेन बताये कौन सा यह तो पुड़ा अलगी लग रहे है तो जैसे वहां पर पूरा cover कर दिया जाएगा tunnel तक यहां पर tunnel को cover नहीं किया जाएगा यह हिस्सा खुला होगा यहां पर पोस्टर के पीछे से देख सकते हैं आप यह जो दो कने यह वह इनसान है जिनके वज़े से द्वार की एक्सप्रेसवार बना है नहींतो लाखोभ दमोग द्वार रेलिंग्स लगे वे हैं और रेलिंग्स के त्रू इस बॉक्स को पुश किया जा रहा है तो यहां से जब बॉक्स पुश और होके 25 मीटर अंदर तक चला जाएगा जहां पर वो हमारे सेक्यूरिटी परसनल खड़े हैं यह देखें यहां तक बॉक्स पुश होना है यह वाला इसमें भी 30 डेस का टाइम लगेगा और यह पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं इस कॉर्णर से लेकर उस कॉर्णर तक यह पूरा हिस्सा जो है इसमें रेल्वे ट्राक्स होंगे फूचर में और यहां पर यह रेल्वे स्टेशन बन रहा है यह कौन सा प्लेन है मुझे बड़े प्लेन देखने की आदत हो गई है रिकॉर्ड करते करते अब छोटे वाले भी दिखने लगे इसमें यह वाला जो हिस्सा आप देख रहे हैं अगर आप सेक्टर 21 के मेट्र स्टेशन के तरफ से आ रहे हैं और सर्विस लेन लेते हैं और आपको यूटन लेना है तो कुछी जीर में अप संसेट भी होने वाला है और ठंड बढ़ने वाली है यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाओ यह हिस्सा थोड़ा आगे तक है यानि बॉक्स नुमबर 8 बॉक्स नुमबर 7 और बॉक्स नुमबर 6 आगे तक है उसके बाद बॉक्स नुमर 54321 वह पीछे त और यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाओं, यह वाला हिस्सा आप देखिएगा, यहाँ पर अगर आप देखें तो इस हिस्से तक blacktop हो चुका है, पिछले बार मैंने जब इस हिस्से को cover किया था तो मैंने आपको बता था कि blacktop हो जाएगा इस time तक, इसके नीचे अगर आप द आपको last time बताया था कि जो traffic movement है, उसके designing में भी थोड़ा सा change हुआ है, वो क्या change हुआ है वो भी आपको समझाता हूँ, यहाँ के जो आखरी के दो boxes है, यानि box number 8 और box number 7, यह surface road में अगर आप यहाँ से अंदर जाएगे, तो surface road में बहार आएगे, box number 6 और box number 5 जो आप देख रहा है, यह जो traffic movement है, यह आपको अंदर ले जाएगा, tunnel के, उसी तरीके से अगर आप tunnel के तरफ से आ रहे हैं, तो box number 4 और box number 3 आपको tunnel से बाहर लेकर आएगा, और जो आखरी वाला आपको हिस्सा दिख रहा है, अगर आप tunnel के ऊपर से आ रहे हैं, शीव मूर्थी के तरफ से तो जो box number 1 और box number 2 है, उसका जो surface है, यहाँ से जो ramp बाहर निकल रहा है, आप उस ramp से बाहर निकल जाएगा, और आगे अलग-अलग direction boards दिए में, उस direction boards की तरफ आप जा सकते हैं, यह वाला जो पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं, यह वाला portion, box number 6 और box number 5 वाला जो portion आप काम अलड़ी हो चुका है, यह देखिए एक और plane टेक आफ करते हुए, आइए इसके अंदर देखते हैं, जहाँ कर, किर्की के अंदर, कोई दिखे तो पताईएगा, यह देखे आपको आपको एक डार के अपको दिखे रहे हैं, आपको पूरे दौर के एक्सप्रेस वेन, अलमोज सब कुछ कवर कर चुका हूँ, कोई छूड गया हो तो कमेंट करके पूछ लीजेगा, थक गया मैं अभी, ठंड भी बहुत है, और कीचर भी बहुत है, मुझ वीडिया आपको कैसा लगा, और जैसा कि महा मेशा कहता हूँ, जब तक गोड़ेंगे नहीं, तब तक छोड़ेंगे नहीं, जय हिंद, जय भारत